वेलकम टू A.S.C. मास्टर माइंड आजम क्लास 12 की पोलिटिकल साइंस का चेप्टर 2 पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है दो धुरुविता का अंत है और वो क्यों है देखें फर्स चेप्टर में में पढ़ा था कि USA है ठीक है और USSR है इनके बीच में शीतिदु चला था तो हम अंत हो जाता है ठीक है USSR का अंत हो जाता है इसलिए इस चेप्टर का नाम है दो धुरुविता का अंत ठीक है यनि दूसरी धुरुविता जो है वो खत्म हो जाती है और USSR यह एक महाशक्ति बचता है ठीक है और इसलिए आगे के टाइम को का जाता है एक धुरुविय विश् इंट्रोडक्शन सबसे पहले, सोव्य संग का, ठीक है, उसके बाद उसकी विशेष्टाएं पढ़ेंगे, ठीक है, कुछ तो खासियत रही होगी न, सोव्य संग की, जिसकी विशे इतनी बड़ी महासकती बनी, ठीक है, इसके अलावा फिर पढ़ेंगे कमिया, ठीक है, हर ची इसी में डिसकस करेंगे, इसी विडियो में, उसके बाद बाकी का जो यह और यह जो पॉर्शन है, यह हम पार्ट टू और यह पार्ट त्री में डिसकस करेंगे, ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले, हम आपको बता दें, कि अगर आपने हमारा चनल सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही वीडियो आपको उपलब्द होती रहें तो चलिए शुरू करते हैं तो देखिए आप यहां पर में पढ़ेंगे कि सोवेत प्रणाली क्या थी इंट्रोडक्शन ठीक है तो इन पॉइंट्स को पढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहा नहीं सुनाता हूं ठीक है सुवेत प्रणाली का जन्म कैसे हुआ यह आपको पता चल जाएगा ठीक है तो समय में पीछे चलते हैं देखिए रूस जो है वह बहुत ही बड़ा सामराज्य बड़ा देश है ठीक है अब यह रूस है वहां क्या था पहले राजतंत्र था ठीक ह जन्ता जो है वह बहुत जादा गरीब थी आसमानताएं थी जमिंदार अधिक शक्तिशाली होते थे ठीक है और किसान और बदहाली में जीते थे लेकिन क्या हुआ कि एक समय ऐसा आया कि जन्ता जो है विरोध करती तो क्या करते कि राजा जो है अपनी सैनिक भेजता और उस जबी ने जो क्या कर दिया विरोध करना शुरू कर दिया और फिर एक समया ऐसा है जाब रूस के ही एक पार्टी थी ठीक है रूस की एक पार्टी थी इस पार्टी ने क्या कर दिया रास्तंतर को समाप्त करवा दिया ठीक है एक बड़ा विरोध परदशन हुआ 1917 में रूस क करांति तूसमें क्या है कि रास्तन्तár को समात्त कर दिया गया लेकिन ब्रोश की पार्टि जो थी उस पार्टि से जो सत्ता में आये थे डिषे डिष्य नेता ने ATE क्या उस वाइनि च और भी इंहों नहीं हुई है ठीक है अभी जो है बहुत कुछ बाग किया है तो उन्होंने क्या किया जो सत्ता में थे उनको समाप्त कर दिया नहीं रूस की पार्टी से जो बने थे उनको जो है रूस की पार्टी जो थी उसको क्या किया उसके नेता को जो है समाप्त करवा दिया यानि सत्ता सोवेत पनाली में अपनी सरकार बनाई और ये सबसे पहले राश्टेपती बने लेनिन ठीक है तो अब समझते हैं कि उसके बाद क्या हुआ यानि कि देखिए ये लेनिन थे इन्होंने ही क्या किया था कि समाज बात को सोवेत संग में अच्छे से लागू किया था इसके कारण क्या हुआ था कि जो वर्ग भेट था यानि कुछ अमीर थे कुछ गरीब थे ये जो मसला था ये सौल्व हो गया था ठीक है इस वज़े से ये लोग परियनेता थे अब देखते हैं पॉइंट्स तो यहाँ पर देख सकते हैं आप पहला पॉइंट से कि रूस में 1917 तो 17 में हुई समाजवादी क्रांती के बाद सोवेत प्रणाली का जन्म हुआ अभी हमने समझा किस तरह से क्रांती हुई और सोवेत प्रणाली का जन्म हुआ ठीक है तो नेक्स्ट पॉइंट है इस क्रांती में पूंजीवाद का विरोध किया था ठीक है और समाजवाद का समर्थन पुंजिवादी का विरोध क्यों क्यों कि देखे पुंजिवादी तो पहले था जिसकी विसे क्या होता था कि जो अमीर है वो और अमीर होते जा रहे थे गरीब जो है वो गरीब होते जा रहे थे पुंजिवाद में क्या होता है कि उत्पादन के जितने भी साधन होत सरकार जो है सब में बराबर बराबर संपत्ति जो है बाटेगी यानि सब के पास घर होगा अपना ठीक है तो इस तरह से उध्योग होंगे उध्योग जो है वो भी सरकार के अंडर में होंगे ठीक है समाजवाद की विवस्ता में क्या होगा उध्योग भी सरकार के होंगे किसी एक वेक्ति का नहीं होगा इसरीफ सरकार चलाएगी उद्धियों ठीक है तो इसी तरह ये जो है पुन्जिवाद का विरोध किया गया और समाजवाद का समर्थन किया गया पुन्जिवाद में क्या होता था कि वर्ग भेध हो रहा था ठीक है जाद अमीर अमीर बनता जा रहा था गरीब गरीब और समाजवाद में क्या था कि हर कोई जो समान था इसलिए समाजवाद का समर्थन किया गया अब देखते है next परतेख संपदा पर ठीक है आप यहाँ देखिए परतेख संपदा पर जो है राजी का नियंतरन था परतेख संपदा पर तो अर्थवैस्ता पर भी सरकार का नियंतरन था इसमें नीजी स्वामित्व नहीं था यानि कि हर चीजों पर सरकार का नियंतरन था इसमें नीजी स्वामित्व यानि कोई किसकी प्राइविट प्रॉपर्टी नहीं थी खुद का कुछ नहीं था, ठीक है, सब पर सरकार का अधिकार था, ठीक है, आगे बढ़ते हैं पंदरा गंड राज्यों को मिला कर सोवे संग बनाया गया था, यानि कि ये जो सोवे संग हमने पढ़ा ना, सोवेत प्रनाली इसको, इसमें कितने देश शामिल था, पंदरा, पंदरा देशों को मिला कर ये जो है, सोवेत संग बनाया गया था, संग ऐसी नाम नी पढ़ा, संग मतलब होता है, यानि कि यूनियन, मिलकर बना हुआ, ठीक है, तो ये पंदरा, जो देश थे, ये मिलके बने हुए थे, और इन्हें किसीज का निर्मान किया सोवियत प्रणाली का ठीक है सोवियत संक का यू एस एस आर का ठीक है तो अब देखते हैं next point देखें सोवियत संक पर केबल कम्मिनिस्ट पार्टी का शाषन था दूसरी पार्टी की कोई जगा नहीं थी अब ये देखिए हमने पढ़ा था न अब हम देखेंगे इसमें सोवियत प्रणाली यानि सोवियत संग यू एस एस आर आप जो कहें उसकी विशिस्ता जानते हैं ठीक है सोवियत प्रणाली की विशिस्ता क्या है तो देखें सबसे पहली विशिस्ता आपके सामने है अखिर कोई तो वज़ा होगी जिसकी संचार प्रणाली थी यानि सूचना परवचानी की जो तकनीक थी वो बहुत ही जादा विक्सित थी ठीक है तो सबसे पहले विशेस्ता क्या है संचार प्रणाली अधिक विक्सित थी देखते हैं next सोवेशंग के पास विशाल उर्जा संसादन मौझूद थे ठीक है जैसे कि खनेज़ थे लोहा इसपात और मशीनरी यानि कि सोवेशंग के पास क्या था कि बहुत अधिक महात्रा में उर्जा संसादन जो है वो मौझूद था ठीक है जैसे कि खनेज़ है लोहा इसपात और मशीनरी इसकी वाज़से उसके पास कोई भी उर्जा संसादन की कमी नहीं थी ठीक है अब next देखते है next point है कि Soviet संग Soviet संग के दूर दराज के इलाके में आने जाने के लिए बहतर व्यवस्था थी यानि कि अगर Soviet संग है ठीक है यह सोवे संग है अगर उसको एक छेतर से ठीक है दूसरे छेतर तक जाना हो तो उसके लिए जो क्या था एक बहुत ही अच दूर दराज के इलाके में आने जाने के लिए बहतर व्यवस्था की गई थी ठीक है तो अब यह देखिए कि अगर आप इस point को अगर अच्छे से समझना चाते हैं और अच्छे से लिखना चाते हैं तो आप इस तरह से लिख सकते हैं कि संचार प्रणाली अधिक थी और और point पढ़ लेते हैं ठीक है सोव्य संग की विशेष्था की देखिए तो यह है कि सोव्य संग का घरेलू उभोकता उध्योग बहतर था अब इसका क्या मतलब है देखिए सोव्य संग का घरेलू उध्योग यानि उसके देश में जो उध्योग स्थापित थे ठीक है प बहुत डिमांड थी उनके समान की ठीक है तो यानि कि घरेलू उभोकता उध्योग जो था वो बहुत बहतर था ठीक है उसके बाद क्या लिखा हुआ है यहां देखिए कि यहां पिन से लेकर कार लगबग सभी चीजों का उत्पादन किया जाता था यानि कि सोव्य संग के जो घरेलू उभोकता उध्योग थे यानि उध्योग जो थे वो जो है वो पिन से लेकर कार तक यानि कि यह देखिए कि छोटी सी छोटी चीज ठीक है छोटी सी छोटी पिन से लेकर बड़ी से बड़ी कार तक का निर्मान किया जाता था सोव्य संग के उध्योग द्वारा तो यह होगी इसकी विषयश्ता नेक्स्ट है कि सोविय संग में बेरुजगारी नहीं थी बिलुकुल भी नहीं थी तो देखिए नेक्स्ट पॉ양्ट जो है नागरिकों के लिए नियूंतं जीवन स्तर सुनिशित कर दिया गया था यानि कि अब इसका क्या मतलब है नियूंतम जीवन स्तर तो देखिए जो सुवेशंग के सरकार थी उन्होंने क्या कर दिया कि जनता को वो मूलबूत अबशकता हैं वो चीजें जो उनके जीवन जीने के लिए जरूरी है ठीक है और उनको मिलना ही चाहिए वो जो है नियूंत रियायत दर का मतलब क्या है यहां पर कि कम से कम दर पर एकदम कम से कम कीमत पर उपलब्द करवाए जाएगी हो सके तो फ्री में भी ठीक है तो यह जो है रियायत दर पर जनता को उपलब्द करवाएगी ठीक है तो अगर आप इसको समराइज करना चाहते तो आप ऐसे कह सक तो पहला पॉइंट कर सकते हैं उभोगता उध्योग बैतर था तीसरा बेरुजगारी नहीं थी चौथा कि निवन्तम जीवन स्तर सुनिश्रित कर रखा था ठीक है तो next topic देखते हैं हमारा देखें सोवेत प्रनाली की कमिया ठीक है तो समय अनुसवार क्या हुआ कि सोवेत प्रनाली में कुछ कमी भी उभर कर आने लगी ठीक है जिसके कारण क्या हुआ आगे चलकर सोवेत प्रनाली का written हो गया यानि अंत हो गया तो यही जो कारण आप देख इसका आर्थ है सरकारी अदिकारी होते है नोकरशाही को आम नागरिक से अधिक सक्तिसाली माना जाता था ठीक है उनको कुछ खास अधिकार दिये जाते थे तो इसके कारण इनका डब-बा होता था ठीक है तो इसकारण भी सोवियत प्रनाली की कम्या उभर कर आई next है जिस सोवियत प्रनाली सत्तावादी हो गई ठेक है और नागरीको का जीवन कठिन हो गया यानि कि क्या हुआ कि सत्तावादी का क्या मतलब याँ पर कि जो भी नेता थे वो क्या सत्ता पाने की होड में थे सिर्फ सत्ता देखते थे अपनी नागरिकों का जीवन कैसा है नहीं है उस पर ध्यान नहीं देते थे तो इस कारण क्या हो आगे चलका नागरिकों का जीवन भी कठीन होता चला गया क्योंकि नेता जो थे अभिवक्ति का मतलब होता है बोलने की आजादी ठीक है बोलने अपने विचारों को प्रकट करने की आजादी लेकिन वहाँ पर सोव्य संग में क्या था कि लोगों को बोलने की तक की आजादी नहीं थी ठीक है ऐसा था वहाँ पर ठीक है तो वही लिखा है सोव्य संग के लो कि यह गलत कर रहे हैं सही कर रहे हैं ठीक है वो क्या करते थे चुटकुले हैं ठीक है चुटकुलों के माध्यम से अपने विचारों को प्रकट करते थे या कार्टून में ठीक है कार्टून में अपने विचारों को प्रकट करते थे ठीक है यानि यह देखिए कि ठीक से नाग कार छेतर में थी उन सभी में भ्रष्टा अचार जादा हो रहा था ठीक है तो देखिए अगर आपको ये जो है पॉइंट में लिखना है तो आप इस तरह से लिख सकते हैं कि नौकर शाही का सिकंजा कसना ठीक है सोवेत प्रणाली का सत्तावादी होना ठीक है और उसके बाद आप लिख सकते हैं कि लोकतंदर और विवैक्ति की आजादी का ना होना ठीक है ये सारी और उसके बाद हम लिख सकते हैं सोवेत संग की जाज़ा संस्ताओं में सुधार की जरूरत थी ठीक है तो आप ये जो है पॉइंट अच्छे से लिख सकते हैं और उसके बाद अपका प्रती जवाब दे नहीं थी, कहने का मतलब यही कि सोव्य संग में जो कमिनिस्ट पार्टी की स्थापना लेनिन ने की थी, वो बाद के समय में अब बुरा शाषन करने लगी थी, ठीक है, और जनता के प्रती जवाब दे भी नहीं थी, यानि अपनी मनमर्जी का शाषन चलाए जा रही थी, जनता क्या चाहती थी, जनता की क्या उम्मीदे थी, उसको, उससे कोई मतलब नहीं था, ठीक है, कमिनिस्ट पार्टी का बिल्कुल बुरा शाषन था, यानि कहने का मतलब है कि सोव्य संग में जो नागरिक है उनको कुछ आशाएं थी कुछ इच्छाईं थी उनकी जो अपने सरकार से थी ठीक है, कि वो हमारी सरकार इस वार हमारे लें कुछ नया करेगी, कुछ अच्छा करेगी लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं ठिक है तो वही बताया गए कि Soviet Sangg अपने नागरिकों की जो आर्थिक इच्छाय थी आपकांशाई थी राजनिती का कांशाई थी उसको पूरा नहीं कर सका ठिक है next point है तो देखिये next point क्या है next point है कि Soviet Sangg ने 1979 में अफगानिस्तान में हस्तशेफ किया यनी दखल दिया ठीक है एक युद्ध हुआ था सोव्य संग का अफगानिस्तान से ठीक है जिससे सोव्य संग को आर्थी खानी हुई थी ठीक है सोव्य संग ने क्या किया का है या अन्य कोई देश है उससे प्रण्योगी की मामिलें में बिल्कुल पीछे था ठीक है यह भी उसकी कमी में गिना जाता है ठीक है तो आशाrie यह जो कमी आए वह आपको समझ में आई होगी ठीक है तो आगे बढ़ते हैं इससे पहले हम इसको समराइज कर लेते हैं देखें कैसे होगा देखें कमिनिस्ट पार्टी का बुरा शाशन था ठीक है और अकांशाओं को पुरा ना कर सका सोगे संग और 1979 में अफगानिस्तान में हस्तशेप हुआ और प्रद्योग है कि मिखाईल गोरबाचेव उनिस्सौ अस्ती के दशक के मद्दे में यानि की 1985 में 35 में सोव्या संग की कमिनिस्ट पार्टी के महासचीव बने ठीक है यानि यह कमिनिस्ट पार्टी के महासचीव बने थे और उसके बाद देखे क्या होता है उसके बाद कुछ सालोबाद जो है ये नेता भी बनते अभी महासची बने ठीक है आगे देखते हैं फिर देखे 1990 में गोरबाचेव सोवे संके राष्ट्रपती भी बने ठीक है और देखे उसके बाद मिखाईल गोरबाचेव सोवे संके अंति राष्ट्रपती थे, अब ये देखिए, राष्ट्रपती बनने के बाद इनकी क्या पर्तिकिरिया थी, इन्होंने क्या किया, गोर्बाचेव ने सोव्य संग की व्यवस्था में सुधार करने का प्रयास किया, अभी हमने कम्या पड़ी थी न, तो इसी तरह क्या हुआ, इन कम पश्चिमी देशों के साथ संबंध सामानने का प्रयास करना, अभी हमने कमी भी पड़ी थी न, कि सोव्य संग में लोकतंत्र और वेव्यक्ति के आजादी नहीं थी, तो यहां उन्होंने कहा कि लोकतंत्र रूप दिया जाएगा, ठीक है, जनता भी, जनता के परती जवाब देऊगी, सरकार कुछ भी नहीं कर सकती, जनता को जवाब देना पड़ेगा, ठीक है, तो ऐसा उन्होंने क्या, कि लोकतंत्र को मजबूत किया जाए, ठीक है, और नेक्स्ट है कि आर्थिक सुधार की नीती, ठीक है, आर्थिक या नहीं कि पार्टी के नेता उन्हें विरोध किया, क्योंकि देखो, गोरबाचेबी थे, जो ये चाते थे कि सब कुछ सही हो जाए, लेकिन, कम्मिनिस्ट पार्टी के नेता तो वही थे, वही सत्तावादी, ठीक है, अब कुछ चाते ही नहीं थे, कि जनता के परती हम कुछ करें, तो उनके नेता जो थे, उन्हीं के पार्टी में नेता, वो नहीं चाते थे कि विकास हो, लेकिन, अकेले मिखायल गुरबाचेब थे, जो चाते थे कि विकास हो, ठीक है, तो इस तरह से जो है, उनके पार्टी के अपनी ही लोगों ने उनका विरोध किया, तो देखते हैं, तो एक छोटे से समू द्वारा या कारवाई द्वारा सरकार को आसम वेधानिक तरीके से हटा देना, यानि कानून में लिखित वीडियों के जरीए नहीं, ऐसी विरोध परदर्शन द्वारा हटा देना, तो क्या हुआ, मिखायल गुर्बा चेप को विरोध परदर्शन करके क्या हुआ, कि उनके पार्टियों के लोग ने हटा दिया, जनता ऐसा नहीं चाहती थी कि मिखायल गुर्बा चेप तो जनता के लिए अच्छा कर रहे थे, लेकिन क्या हुआ कि पार्टियों के लोग ने उन्हें सत्ता से बाहर कर दिया तो देखे आगे क्या होता है कि ये सब छोड़ी आगे देखते हैं जब तक जनता को सोतंतरता का स्वाध मिल चुका था यानि कि जो मिखायल गुर्बा चेर्ब ने नीती अपनाई थी उससे ज़ए जनता को बहुत अच्छा लगा ठीक है और उन्हें जो है सोतंतरता का स्वाध मिल चुका था यानि उन्हें पता चल चुका था कि सोतंतरता क्या होती है ठीक है और अब वो जो है क्या था ये दिखे आगे देखिए कि वे कमिनिष्ट पार्टी की पुरानी रंगत वाली शाषन में नहीं जाना चाहती थी, यानि कि कमिनिष्ट पार्टी की जो पहले वाली शाषन वश्ता थी ना, उसमें आप वापस नहीं जाना चाहती थी, उन्हें वही चीज अच्छी लगी, जो मिखाल गुर्बाचेव ने उन्हें दी थी आजादी ठीक है बोलने की आजादी लोक तंत्र उन्हें वो अच्छा लग रहा था यानि वो आप कम्निष्ट पार्टी की पहले वाली शाष्ण व्यस्ता में नहीं जाना चाहती थी जैसा पहले हो रहा था ठीक है तो आगे देखे क्या हुआ कि इस कारण गुर्भा चेब का सत्ता से हटाय जा रहा था इस चीज़ का विरूद किया यलतसीन ने यलतसीन कों है यलतसीन जो है वो भविश्य में यनि कि Բाग चलकर क्या होता है कि जो है कि रूस के प्रताम राष्टेपति बनते हैं ठीक है तो इन्होंने क्यों क्या गया concept का चुनाब जीता यानि रूसी गंड राजे में क्या हुआ यह जो रूस है वो सोवेसंग का ही एक पार्ट था ठीक है सोवेसंग में 15 देश शामिल थे ना तो उसमें से रूस भी शामिल था लेकिन रूस ने क्या क्या अलग से एक चुनाब करवाया रूस में और बोरिस यलतसि सरकार को नहीं मानेंगे अब हम्हारा जो रूस है हमने जो वहां के हम सरकार बने हैं अब हमी साशन चलाएंगे एक Кhrit को मानने से इनकार कर दिया थीक है तो यह है आपर आपको समझ आता अब आगे देखिए यहां से समझज ही फिर उसके बाद सन 1991 के दिसम्बर में этill 00 समापति की घोशना की, यानि कि आप तो महत्पूर्ण नेता चले गए, तो अब क्या करते, तो इसलिए यल्दे सिन ने क्या किया, कि सोवे संग के विग्टन की घोशना कर दी, और इसके साथ साथ जो है, क्या हुआ कि यूक्रेयन, बेलारूस, इन सब इने जो है, सोवे संग से नाता तोड लिया, क्योंकि अब जो है, सोवे संग बिखर चुका था, और अच्छा कुछ भी नहीं बचा था इसमें, इसलिए ये जो देशे थे, वो सोवे संग से अलग हुए, तो इस तरह से 1991 में, सोवे संग का विग्टन हो गया, ठीक है, बाकी के जो टॉपिक है, व झाल आग झाल